है वोट्स अप कैल आशे इंड ये योट्यू चैनल तो फइनली दोस्तों हमने ट्राइपोर्ड पर्चेस कर लिया और यह आ गया है फ्लिप कारट की तरफ से अब जिसको अंवक्स करते हैं और आपको दिखाते हैं कैसा यह ट्राइपोर्ड है तो यहां पर फैनली हम यहां से लगाएंगे एक कट बट एक्चुली दोस्तों यह हमने अल्रेडी खोल लगाता तो इस बज़ा से हम इसको थोड़ा सा साइड से हटा देंगे और यहां पर आप देखोगे कि इसकी पैकेजिंग बहुत बेकार आई हुई थी बट हाँ यह है कि प्रोडक्ट को हम खोल कर यहां पर थ्री वे हैड मिल जाता है बेट वगार टांगने कभी उप्शन में यहां पर मिल जाता है उगर आप इसको देखो तो यह एक डीवी केमरा ट्राइपॉड है जो कि आप मोबैल के साथ भी यूज कर सकते हो तो यहां पर आप देखो यहां पर इसमें एक आपको ब यह यह पर आपसे बहुत सारी आपसण Μल जाते हैं यह यह यह案 ez को सब्सक्राइब करें को यह बिलकुल अच्छे तरीक से यह पर आपको दिखाता हूँ कि सारे यूज मैं वैं को इसको यूज करना एख पर Contlas बता देता हूँ आपको अच्छे से दिखाते इसको तो दोस्तों देखिए यह है इस ट्राइबोड की फुल लेंथ यहाँ पर यह करीब 5.7 फुट का होगा यहाँ पर आप दे सकते हो यह आपका हैड हो गया जो कि आप पर यह थ्री वे हैड है आप इसको किसी भी डिरेक्शन में आप ही साइज कितनी है तो आप दे सकते हो कितना बढ़ियां ट्राइबोड है साइज भी काफी अच्छा है कि आप इसको आराम से यूज कर सकते हो यहाँ पर आप दे सकते हो यह करीब मेरे वराबर ही है या मेरे से थोड़ा सा ज्यादा ही बढ़ा हुए इस तरीके से आप दोस्त का option मैंने आपको बताया चीज बता दूँ कि यह जो ट्राइपोड और यहाँ पर इसको अपके लिए जो mobile का mount है वो नहीं आता है आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा mobile holder आपको जो है ना अलग से ही लेना पड़ेगा और यहां पर आपको इसका तो use app side जानते ही होंगे तो आप easily इसको open कर अगर आप डिसको डिला कर दे तो इसको यह लिए horizontal और vertical दोनों प्रकार से ही आप इसको suit कर सकते हो और stability काफी अच्छी होती है अगर आप इसमें बोलो कि आपका जो camera या आप कुछ भी अगर आप लगाते हो तो वो एक side जादा बजानाता है पर इसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं है यह काफी अच्छी stability के साथ आता है यहाँ पर आप इसको अगर भी screw करोगे तो आप up and down की यहाँ पर इसको कर सकते हो इसको बापस से tight यहाँ से किया जा सकता है और अगर आप इस screw को यहाँ पर आप fold करते हो तो आप left right की तरब से आप इसको turn कर सकते हो आप जिस भी side जाहो आप उस side इसको rotate कर सकते हो इसको बापस से हम tight कर देते और आपको इसको दिखाते आपकी इसकी सबसे कम size यहाँ पर यह कितनी हो जाती है तो इसके लिए हम बापस से इसको fold करके आपको दिखाते आपको तो टोटल कितनी साइज यहां पर इसकी देखने को मिलती है दोस्तों मैंने सोचा था कि मैं ट्राइपोड अपनी यूटूब मनी से ही लूगा बट एक्चल में यूटूब मनी आने में काफी टाइम लग रहा था इस बज़े से मैंने ये अभी परचेस कर ही लिया क्योंकि काफी टाइम से में वीडियो भी नहीं डाल पाता यहां पर आप दे सकते हो यहां पर एक बॉटर लेवल भी आप यहां पर देख सकते हो आपका ट्राइपोड है जो सही लेवल में है या नहीं आपको बस यह जो बवल होता है उसको center में रखना होता है जैसी आप इसको center में करके आप इसको कर देते हो तो आपका जो mobile है वो एकदम level में ही रहेगा उस तो अगर इसकी मजबूती की बात करें तो काफी मजबूत है ट्राइपोट यहाँ पर आप दे सकते हो इसके जो clips है भी वो काफी अच्छे है आप काफी heavy है यहाँ पर आप इसके compare करें अगर इससे तो यहाँ पर आप दे सकते हो कितना कमजोर है और यहाँ पर यह देखिए कितना heavy है आप जब आपको इसको हाथ में लोगे तब ही आप feel कर पाओगे जब आप इसको touch करोगे तभी आप feel कर पाओगे अगर आप मैं ऐसे बताओ तो यह नहीं कर सकते तो यहाँ पर आप देखिए इसकी size यहाँ पर अगर इसको fold करते तो इतनी ही हो जाती है और यह आसानी से आपका जो back इसके साथ मिलता है उसमें आ जाता है बस इसके back के साथ यह काफी अच्छा रहेगा आप यहाँ पर दे सकते हो इतनी ही size है इसकी अगर आप इसको fold कर लेते हो तो जो कि अगर आप इसको extend करते हो तो यह काफी वड़ा हो जाता है आप मतलब करीब 5.7 feet का यह हो जाता है तो यह मैं इसको खरीदने के बाद satisfied हूँ भ तो यह भी tripod में रखूंगा और इसने काफी वीडियो मैंने ऐसी से बनाई है तो इसके लिए और आप लोग ने जो प्यार बनाए रखा थेंक्यू वेरी मच ऐसे ही चैनल को सपोर्ट करते लेगे वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो चैनल को लाइकन को जिसे लेटेस अब दीद आप तक मिलते हैं